2023 New Education Policy National Edu NEP National Education NEP New Education Policy Bharat में शिक्षा जगत के इतिहास में यह सबसे बड़ा बदलाव किया गया है। मानव संसाधन प्रबंधन मंत्रालय के द्वारा नई शिक्षा नीति पेश की गई है। भारत की यह नई शिक्षा नीति इसरो प्रमुख डॉक्टर कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में की गई है। आज के इस आर्टिकल में हम आपको नेशनल education policy से संबंधित जानकारी देने वाले हैं। इसके साथ ही हम आपको नेशनल education policy 2023 की विशेषताओं और इसके तहत किए गए बदलाव की भी जानकारी देंगे। भारत की इस नई शिक्षा नीति से एजुकेशन सिस्टम में क्या बदलाव होगा और इस बदलाव से आपके बच्चे या भारत के भविष्य पर क्या असर होगा, इसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। अगर आप एक गार्जियन हैं, आपके बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं तो आपके लिए नेशनल education policy NEP के बारे में जानकारी रखना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। WhatsApp group join now J National Education Policy 2023 Bharat में पहले की शिक्षा नीति में बहुत समय से कोई भी बदलाव नहीं किया गया था। जो जानकारी आपके दादा ने प्राप्त की थी वही जानकारी आपके पिता ने और अभी आप भी वही पढ़ रहे होंगे। भारत के विकास के लिए शिक्षा नीति में परिवर्तन लाना काफ़ी ज़्यादा जरूरी था और मोदी सरकार के द्वारा वर्ष 2020 में नई शिक्षा नीति का शुभारंभ किया गया है। इस शिक्षा नीति के तहत बहुत सारे क्षेत्र में छूट और अत्यधिक लाभ देने की कोशिश की गई है, जिससे छात्रों पर पढ़ाई का बोझ कम होगा। छात्र रट्टा मार पढ़ाई न करके कुछ सीखने योग्य पढ़ाई करेंगे और भारत के विकास में अहम भूमिका निभाएंगे। नेशनल education policy क्या है? नेशनल education policy के तहत स्कूलों तथा कॉलेजों में होने वाली शिक्षा की नीति तैयार की जाती है और भारत सरकार के द्वारा न्यू नेशनल education policy 2023 का शुभारंभ कर दिया गया है। सरकार के द्वारा न्यू नेशनल education policy NEP में बहुत सारे अहम बदलाव किए गए हैं। नई education policy में बदलाव करने का प्रमुख कारण भारत को वैश्विक नज़र में महाशक्ति बनाना है। WhatsApp group join now join now. Telegram group join now join now. Bharat की नई शिक्षा नीति के तहत 2030 तक स्कूली शिक्षा में 100 प्रतिशत गिर के साथ पूर्व विद्यालय से माध्यमिक विद्यालय तक शिक्षा का सार्वभौमिकरण किया जाएगा। Medical and law study is not included. नई शिक्षा नीति के आने से पहले दस दो पैटर्न फॉलो किया जाता था, परंतु इस नई शिक्षा नीति एनईपी के आ जाने से फाइव जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ चार के पैटर्न को फॉलो किया जाएगा। आगे हम आपको इस पैटर्न के बारे में विस्तार में बताएंगे।
वैसे आपको एक और बात बता दें, जब भाजपा सरकार का गठन 2014 में हुआ था तो उनकी घोषणा पत्र में न्यू education policy लाने की बात भी बताई गई थी, जो आज साकार होती दिख रही है। भारत की नई शिक्षा नीति, new education policy 2023 highlights. Article में बताया गया भारत की नई शिक्षा नीति, नेशनल education policy 2023 NEP 2023 launch किया गया भारत सरकार के द्वारा लाभार्थी भारत शिक्षा जगत के तहत शिक्षा प्राप्त करने वाले हर एक नागरिक उद्देश्य जो शिक्षा नीति चली आ रही है उसकी जो बुराई या कमी है उसको दूर करना और नई शिक्षा नीति को देश भर में लागू करना। आधिकारिक वेबसाइट क्लिक here launch किया गया वर्ष 2023 में। नेशनल education policy के उद्देश्य। नेशनल education policy 2023 NEP 2023 का मुख्य उद्देश्य भारत में अब तक जो शिक्षा प्रदान की जा रही क्रांतिकारी बदलाव लाना, साथ ही भारत के शिक्षा को वैश्विक स्तर पर खड़ा करना है। जैसे हमारे भारत का इतिहास है कि पूरी दुनिया भारत से हमेशा सीखते आ रही है, वैसे ही भारत को ज्ञान के क्षेत्र में महाशक्ति बनाना भी न्यू education policy 2023 NEP 2023 का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। नेशनल education policy के माध्यम से शिक्षा का सार्वभौमिकरण किया जाएगा। साथ ही नेशनल education policy 2023 के तहत सरकार के माध्यम से पुरानी education policy में बहुत सारे संशोधन किए गए और कुछ नई सुविधा को भी जोड़ा गया है। भारत की नई शिक्षा नीति से शिक्षा में गुणवत्ता के साथ सुधार भी आएंगे, जिससे बच्चों को अच्छी शिक्षा प्राप्त हो पाएगी। नेशनल education policy 2023 NEP की विशेषताएं। भारत की नई शिक्षा नीति के आ जाने से मानव संसाधन प्रबंधन मंत्रालय को अब शिक्षा मंत्रालय के नाम से जाना जाएगा। न्यू education policy 2023 के अंतर्गत शिक्षा का सार्वभौमिकरण किया जाएगा, जिसके तहत मेडिकल और लॉ की पढ़ाई को शामिल नहीं की गई है। भारत में पहले की शिक्षा नीति के तहत दस दो पैटर्न को फॉलो किया जाता था, परंतु अब इस नई education policy के अंतर्गत फाइव जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ चार के पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, जिसके तहत 12 साल की स्कूली शिक्षा दी जाएगी। साथ ही तीन साल की प्री स्कूली शिक्षा को भी शामिल किया गया है। भारत की नई शिक्षा नीति के तहत स्टूडेंट को एक बड़ी राहत छठी कक्षा में मिलेगी, क्योंकि छठी कक्षा से व्यावसायिक प्रशिक्षण इंटर्नशिप को भी आरंभ कर दिया जाएगा। पांचवीं कक्षा तक शिक्षा मातृभाषा या फिर क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा प्रदान की जाएगी, यानी पांचवीं कक्षा तक छात्र अपनी भाषा में ही पढ़ाई कर सकते हैं।
पहले जैसे साइंस, आर्ट्स तथा कॉमर्स के स्ट्रीम हुआ करते थे, उसके तहत छात्रों को एक निश्चित विषय की पढ़ाई करनी होती थी, लेकिन अब ऐसी व्यवस्था को खत्म कर दिया गया है। उदाहरण से समझते हैं, यदि कोई छात्र फिजिक्स का चयन करता है तो वह चाहे तो साथ में अकाउंट या आर्ट्स के भी सब्जेक्ट की पढ़ाई नई शिक्षा नीति के तहत कर सकता है। छात्रों को छठी कक्षा से ही कंप्यूटर और एप्लीकेशन के बारे में जानकारी दी जाएगी, साथ ही उन्हें कोडिंग ही सिखाई जाएगी। सभी स्कूलों को डिजिटल किया जाएगा। सभी प्रकार के कंटेंट को क्षेत्रीय भाषा में ट्रांसलेट भी किया जाएगा। भारत की नई शिक्षा नीति के लाभ। भारत में इस नई शिक्षा नीति को लागू करने का सबसे बड़ा उद्देश्य भारत के छात्रों को सक्षम बनाना है। न्यू नेशनल education policy 2023 को लागू करने के लिए जीडीपी का 6 प्रतिशत हिस्सा केंद्र सरकार के द्वारा खर्च किया जाएगा। पढ़ाई में संस्कृत और भारत की जो प्राचीन भाषा है उनको अहम भूमिका दी जाएगी। संस्कृत को आईआईटी के क्षेत्र में भी आगे ले जाया जाएगा। साथ ही जो छात्र चाहे संस्कृत भाषा में ही अन्य सब्जेक्ट की पढ़ाई कर सकते हैं। बोर्ड परीक्षा को भी बहुत आसान कर दिया जाएगा। पहले जो छात्र सोचते थे कि बोर्ड परीक्षा के समय में ही केवल बोर्ड की तैयारी दो तीन महीने में पढ़कर कर ली जाए, इस व्यवस्था को खत्म कर दी जाएगी। अब छात्रों को साल भर पढ़ाई करनी होगी और बोर्ड परीक्षा दो चरणों में ली जा सकेगी। पढ़ाई को आसान बनाने साथ ही छात्रों को समझ में आने योग्य बनाने के लिए पढ़ाई क्षेत्र में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर का भी इस्तेमाल किया जाएगा। दूसरे देश की तर्ज पर अब भारत में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग कर पढ़ाया जाएगा। हायर एजुकेशन लेवल पर एमफिल डिग्री को खत्म किया जा रहा है। नई शिक्षा नीति के तहत एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को मेन सिलेबस में रखा गया है। neweducationpolicy 2023 के तहत छात्रों को तीन भाषा सिखाई जाएंगे जो राज्य को अपने स्तर पर निर्धारित करना होगा। नई शिक्षा नीति 2023 के तहत राष्ट्रीय शैक्षिकी अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद द्वारा स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा तैयार की जाएगी। भारत में नई शिक्षा नीति को निचले स्तर पर कार्य में लाने के लिए बहुत सारे संस्थान स्थापित किए जाएंगे, जिससे neweducationpolicy NEP को सुचारू रूप से चलने में मदद मिल सकेगी। इस नई शिक्षा नीति के आ जाने से बच्चों को कौशलपूर्ण बनाने पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, साथ ही उन्हें पढ़ाई भी विशेष रूप से कराई जाएगी। भारत की नई शिक्षा नीति के आ जाने से स्टूडेंट के ऊपर से पढ़ाई का बोझ कम होगा और उन्हें सीखने के क्षेत्र में काफ़ी उन्नति प्रदान होगी। यानी अब विद्यार्थी रट्टा मार की जगह कौशलपूर्ण और योग्य बनेंगे। नेशनल educationpolicy काम कैसे करेगी?
भारत की नई शिक्षा नीति विशेष रूप से चार चरणों में काम करेगी। फाइव जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ चार के पैटर्न को प्रयोग में लेकर स्टूडेंट की शिक्षा को आगे बढ़ाया जाएगा। इस नए पैटर्न के तहत 12 साल की स्कूली शिक्षा तथा तीन साल प्री स्कूली शिक्षा शामिल है। neweducationpolicy 2023 को सरकारी तथा प्राइवेट स्कूल दोनों संस्थाओं के द्वारा फॉलो किया जाएगा। neweducationpolicy के चार चरण जो निम्नलिखित है। एक फाउंडेशन स्टेज। फाउंडेशन स्टेज में तीन से आठ साल के बच्चे शामिल किए गए हैं। इस स्टेज में तीन साल की अपनी स्कूली शिक्षा तथा दो साल प्री स्कूली शिक्षा जिसमें कक्षा एक तथा दो शामिल है। फाउंडेशन स्टेज में छात्रों को भाषा कौशल और शिक्षण के विकास के बारे में सिखाया जाएगा और इस पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। दो प्रीपरेटरी स्टेज। प्रीपरेटरी स्टेज के तहत आठ से लेकर ग्यारह साल के बच्चे को शामिल किया गया है। प्रीपरेटरी स्टेज के तहत कक्षा तीन से कक्षा पाँच के बच्चे शामिल होंगे और इस स्टेज में बच्चों की भाषा और संख्यात्मक कौशल के विकास करण शिक्षकों का उद्देश्य रहेगा। प्रीपरेटरी स्टेज तक बच्चों को क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाया जाएगा। तीन मिडिल स्टेज। मिडिल स्टेज के अंतर्गत कक्षा छह से कक्षा आठ के बच्चे शामिल होंगे। मिडिल स्टेज के तहत कक्षा छह के बच्चों को कोडिंग सिखाया जाएगा, साथ ही उन्हें व्यावसायिक प्रशिक्षण और इंटर्नशिप भी प्रदान की जाएगी। चार सेकेंडरी स्टेज। सेकेंडरी स्टेज के तहत कक्षा नौ से कक्षा बारह तक के बच्चों को शामिल किया गया है। सेकेंडरी स्टेज के तहत जैसे बच्चे पहले साइंस, कॉमर्स तथा आर्ट्स लेते थे, इस सुविधा को खत्म कर दी गई है। सेकेंडरी स्टेज के तहत बच्चे अपने पसंद की सब्जेक्ट ले सकेंगे और आगे की पढ़ाई कर सकेंगे। उदाहरण से समझे, यदि बच्चा साइंस के साथ कॉमर्स या फिर कॉमर्स के साथ आर्ट्स की पढ़ाई करना चाहता है तो इसकी भी अनुमति होगी। National education policy 2023 streams. National education policy 2023 के तहत छात्रों को सबसे बड़ी छूट स्ट्रीम को चयन करने में दिया गया है। छात्र अगर चाहे तो साइंस स्ट्रीम का चयन कर आर्ट्स स्ट्रीम की भी पढ़ाई कर सकते हैं और आर्ट्स स्ट्रीम का चयन कर साइंस स्ट्रीम की भी पढ़ाई कर सकते हैं। नई शिक्षा नीति 2023 के तहत स्ट्रीम चुनने की प्रक्रिया को खत्म कर दी गई है। नई शिक्षा नीति के तहत प्रत्येक विषय को अतिरिक्त पाठ्यक्रम नामान के पाठ्यक्रम के रूप में देखा जाएगा। नई शिक्षा नीति के तहत खेल, नृत्य, मूर्तिकला, संगीत इत्यादि को भी शामिल किया गया है।
नई शिक्षा नीति 2023 के तहत एनसीईआरटी पाठ्यक्रम को राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा के अनुसार तैयार करेगी। साथ ही शारीरिक शिक्षा को भी पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। वोकेशनल तथा एकेडमिक स्ट्रीम को अलग नहीं किया जाएगा, जिसके परिणाम स्वरूप छात्रों में दोनों क्षमताओं की विकास होने का अवसर प्रदान होगा। बी एड अब चार साल का। नई शिक्षा नीति 2023 के तहत बी एड को अब चार साल का कर दिया गया है। 2030 के अंत तक शिक्षक की न्यूनतम योग्यता चार साल की बी एड प्रोग्राम की होगी। साथ ही सभी स्टैंडअलोन शिक्षण संस्था जो निर्धारित मानकों का पालन नहीं करेंगे, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। वोकेशनल स्टडीज पर फोकस करने की व्यवस्था। नई शिक्षा नीति के तहत वोकेशनल स्टडीज़ पर भी फोकस किया जाएगा। अभी की स्थिति की बात की जाए तो हमारे देश में वोकेशनल स्टडीज़ सीखने वाले छात्रों की संख्या पाँच प्रतिशत से भी कम है। नई शिक्षा नीति के अंतर्गत कक्षा छठी से कक्षा आठवीं तक के छात्रों को वोकेशनल स्टडीज सिखाने पर फोकस किया जाएगा। वोकेशनल स्टडीज में बागवानी, लकड़ी का काम, मिट्टी के बर्तन, बिजली का काम इत्यादि से संबंधित जानकारी छात्रों को दी जाएगी। भारत की नई शिक्षा नीति के अंतर्गत 2025 तक कम से कम 50 प्रतिशत छात्रों को वोकेशनल स्टडीज पढ़ने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। मातृभाषा तथा क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा की व्यवस्था। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था, नई शिक्षा नीति के तहत पांचवीं तक के छात्रों को मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाने की व्यवस्था नई शिक्षा नीति के तहत की गई है। और यह सही भी रहेगा क्योंकि अगर छात्रों को उनकी मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाया जाए तो वह बात को काफ़ी आसानी से समझ पाएंगे। इसी बात को ध्यान रखते हुए नेशनल education policy 2023 के अंतर्गत पांचवीं कक्षा तक के बच्चों को उनकी मातृभाषा या फिर क्षेत्रीय भाषा में शिक्षा प्रदान करने की अनुमति दी गई है। This language will be selected by the state government. साथ ही क्षेत्रीय भाषा या मातृभाषा में पुस्तक भी उपलब्ध कराने का प्रयास किया जाएगा। यहाँ तक कि अगर पुस्तक मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा में उपलब्ध नहीं है तो शिक्षक और छात्र के बीच बातचीत का माध्यम क्षेत्रीय भाषा ही रहेगा। साथ ही कक्षा एक से दो के बच्चों को दो से तीन भाषाएं सिखाई जाएंगी। नई शिक्षा नीति के तहत शिक्षकों की भर्ती।
नेशनल education policy 2023 के अंतर्गत यदि दी गई भाषाओं को बोलने वाले शिक्षकों की कमी पाई जाती है तो ऐसी स्थिति में विशेष तौर पर प्रयास किए जाएँगे कि दी गई भाषा बोलने वाले शिक्षक की भर्ती हो। अगर शिक्षकों की कमी पाई जाती है तो रिटायर हुए शिक्षकों को दोबारा से बुलाया जा सकता है। विदेशी भाषा सिखाने पर जोर। नई शिक्षा नीति के तहत माध्यमिक विद्यालय के बच्चों को एक विशेष छूट देते हुए अपनी पसंदीदा भाषा सीखने का भी अवसर दिया जाएगा। यानी माध्यमिक विद्यालय के बच्चे अगर चाहे तो अपने पसंदीदा भाषा सीख सकते हैं, जिनमें French, German, Spanish, Chinese, Japanese इत्यादि जैसी भाषाओं को शामिल किया गया है। इन सभी प्रयासों से भारत की शिक्षा नीति वैश्विक तौर पर उभर कर आएगी, साथ ही भारत का जो पुराना इतिहास था वह फिर से दोहराया जा सकेगा। क्यू वन राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बताए गए सुविधा और बदलाव कैसे लागू किए जाएँगे? राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी में अभी शिक्षा सुधारों के सुझाव को ही मंजूरी दी गई है, इसे लागू नहीं किया गया है। इस सुधारों का क्रियान्वयन होना अभी बाकी है और यह जरूरी नहीं है कि इस नई शिक्षा नीति में सभी सुझावों को मंजूरी मिल जाए, क्योंकि शिक्षा एक समवर्ती विषय है जिस पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों का हक है। केंद्र और राज्य सरकार दोनों की अनुमति से ही शिक्षा नीति के सभी सुझावों को लागू किया जा सकता है। नई शिक्षा नीति के सभी सुझावों और बदलावों को लागू करने के लिए केंद्र और राज्य सरकार का आपस में सहयोग होना अनिवार्य है। क्यू टू नई शिक्षा नीति कब से लागू होगी? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2023 अभी इतनी जल्दी लागू होने वाली नहीं है। सरकार ने खुद राष्ट्रीय शिक्षा नीति के सुझावों को पूरी तरह से लागू करने के लिए 2040 तक का टारगेट रखा है। हालाँकि नई शिक्षा नीति के तहत कुछ महत्वपूर्ण सुझाव आने वाले दो तीन सालों में लागू हो सकते हैं। वैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2023 के फाइनल ड्राफ्ट में कहा गया है कि 2040 तक भारत के लिए एक ऐसी शिक्षा प्रणाली का लक्ष्य होना चाहिए जहां किसी भी सामाजिक और आर्थिक समवर्ती भूमि से संबंध रखने वाले शिक्षार्थियों को समान रूप से सर्वोच्च गुणवत्ता की शिक्षा उपलब्ध हो। शिक्षा नीति को लागू करने के लिए फंड अहम है और सरकार से मिली जानकारी से भारत के जीडीपी का 6 प्रतिशत नई शिक्षा नीति को लागू करने पर खर्च किया जाएगा। एक और बात, उन्नीस सौ अड़सठ में बनी पहली शिक्षा नीति फंड के अभाव के कारण पूरी तरह से लागू नहीं हो पाई थी। क्यू थ्री नई शिक्षा नीति के तहत बोर्ड की परीक्षा होगी या नहीं?
हालाँकि इस नई शिक्षा नीति के तहत दसवीं और बारहवीं कक्षा की बोर्ड की परीक्षा तो होगी, लेकिन इसमें बड़े बदलाव किए गए हैं। बोर्ड की परीक्षाओं की महत्व को कम किया जाएगा। साल में दो बार बोर्ड परीक्षा होगी, लेकिन इस नई शिक्षा नीति के तहत विद्यार्थियों पर बोर्ड परीक्षा का दबाव कम होगा। विद्यार्थियों को रटने की प्रवृत्ति को कम करने के लिए विषय में कॉन्सेप्ट और ज्ञान के महत्व को बढ़ावा दिया जाएगा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करते हुए पढ़ाई को आसान और समझने योग्य बनाया जाएगा। क्यू फोर जो बच्चे अभी नर्सरी में हैं, उनका क्या करना है? समझिए, अभी सिर्फ नई शिक्षा नीति के ऊपर विचार और विमर्श चल रहा है। नई शिक्षा नीति को अभी लागू नहीं की गई है। अतः अभिभावकों को को फाइव जोड़ तीन जोड़ तीन जोड़ चार फॉर्मूला समझने की फिलहाल जरूरत नहीं है। यह फॉर्मूला का प्रयोग नई शिक्षा नीति का प्रयोग क्रियान्वयन के बाद ही हो पाएगा, तो अभी जैसा चल रहा है वैसा चलने दे। लेकिन जब नई शिक्षा नीति लागू हो जाएगी तब प्ले स्कूल के शुरुआती साल भी अब स्कूली शिक्षा से जुड़ेंगे, जो कि नई शिक्षा नीति का एक अहम बदलाव है। क्यू फाइव जो अगले साल कॉलेज जाएंगे उनका क्या होगा? New education policy NEP के तहत उच्च शिक्षा में कई अहम बदलाव किए गए हैं, लेकिन यह बदलाव भारत में कब से लागू होगा इसके ऊपर केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। बारहवीं के बाद अभी जो विद्यार्थी कॉलेज जाएंगे, ऐसे में संभव है विद्यार्थी पुराने सिलेबस यानी स्नातक और स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम के हिसाब से ही दाखिला ले पाएंगे। वैसे तो नई शिक्षा नीति एनईपी के हिसाब से अब ग्रेजुएशन में छात्र चार साल का कोर्स पढ़ेंगे, जिसमें बीच में कोर्स छोड़ने की गुंजाइश भी दी गई है। छात्र अगर कोर्स बीच में छोड़ देते हैं तो उन्हें ड्रॉप आउट घोषित नहीं किया जाएगा, बल्कि उन्हें एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिससे यह प्रमाणित होगा कि छात्र ने पहले वर्ष तक पढ़ाई की है। अगर भविष्य में छात्र जब चाहे अगले वर्ष की पढ़ाई कर सकता है। नोट: आज के इस आर्टिकल में हमने आपको भारत की नई शिक्षा नीति new education policy 2023 NEP से संबंधित लगभग जानकारी दी है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी पसंद आई है तो इसे औरों तक साझा जरूर करें। ध्यान दें, ऐसे ही केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई नई या पुरानी सरकारी योजनाओं की जानकारी हम सबसे पहले अपने इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बताए गए सुविधा और बदलाव कैसे लागू किए जाएंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी में अभी शिक्षा सुधारों के सुझाव को ही मंजूरी दी गई है, इसे लागू नहीं किया गया।